जम्मू कश्मीर हो या हिंदुस्तान की बात करें, इस समय आम जनता की हालत बद से बदतर है। अर्थव्यवस्था चरमरा गई है। समझ नहीं आता कि आखिरकार जीडीपी इतनी डाउन कैसे हो गई है। जीडीपी की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं ये सवाल ज़रूर उठेगा और इसका जवाब इस तरह से आएगा कि कोरोना वायरस के चलते हर देश की अर्थव्यवस्था गिरी है। बट अगर बात की जाए चाइना की, जहाँ से कोरोना वायरस आया, जीडीपी वहाँ की अभी तक गिरी नहीं है, उसकी जीडीपी अभी भी ग्रोथ में है। हम बाकी कंट्रीज़ की बात ना करके सिर्फ अपने देश की बात करें, स्पेशली अगर जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर के लोग या फिर यूथ की बात करें तो परेशान हैं, सोच रहे हैं कि आखिरकार कहाँ पर किसका दरवाज़ा खटखटाएं। चाहे फिर रहबरे खेल की बात कर लीजिए, होमगार्ड की बात कर लीजिए, या कोई भी एक दरवाज़ा दूसरा दरवाज़ा खोल के देख लीजिए। बात हम रमसा टीचर्स की भी कर सकते हैं। कहीं ना कहीं परेशान हैं और ये सोच रहे हैं कि आखिरकार क्या होगा। जॉब्स की अगर बात करें तो जॉब्स कहाँ पर हैं, कब आएंगी, कब नहीं आएंगी, आएंगी भी या नहीं आएंगी, इस पर भी सवालिया निशान है। तो मतलब इतने सवाल हैं कि अगर सवालों की लिस्ट खड़ी करने बैठे हैं तो शायद सुबह से लेकर शाम हो जाएगी, बट हमारे सवाल ख़त्म नहीं होंगे। आज इन सब पर उत्तर भी लेंगे। विपक्ष क्या कहती है, विपक्ष क्या सोचती है, क्योंकि जहाँ पर एक और पक्ष है, मतलब कि रूलिंग पार्टी जो है भाजपा, दूसरी ओर कांग्रेस भी है, और कांग्रेस को हमेशा ही एक ताना सुनने को मिलता है कि 70 साल में आपने क्या किया। बट आखिरकार वो अपने 70 साल अगर गिनवाते हैं तो बाकी जो ईयर्स बचते हैं उसमें भाजपा ने क्या किया, अब उससे भी पूछने की कोशिश करते हैं। चलिए, रमन भल्ला जी हमारे साथ में इस समय मौजूद है, पूछने की कोशिश करते हैं। सर, सबसे पहले सवाल ही यही आता है कि आखिरकार 70 साल में आपने क्या कर दिखाया और भाजपा इस समय क्या कर रही है, दोनों ही बताइए।
70 साल में आज दुनिया महसूस करती है कि अगर आज हिंदुस्तान हवाओं में बातें करता है, बड़े बड़े प्रोजेक्टों की बातें करता है, और चाहे कोरोना के सिलसिले में बड़े बड़े मंत्री, उन्होंने एम्स का सहारा लिया, वो बुनियाद कांग्रेस की तरफ से थी। बड़े बड़े भाखड़ा डैम हो, बड़े बड़े प्रोजेक्ट हो, एटॉमिक सेक्टर यहाँ पे हो, चाहे स्वच्छ अभियान की आज जो बातें करते हैं, वो 70 साल में नेहरू साहब, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो पहले यहाँ पे बने, वो उनकी यहाँ पे देन थी। और समझता हूँ कि 70 साल में सबसे पहले कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने जो डॉक्टर अंबेडकर साहब की पहचान की, जिन्होंने एक कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे दिया, वही एक रोड मैप था हिंदुस्तान को मजबूत करने का, वही एक चाबी थी जिसमें हम हिंदुस्तान को आगे की ओर ले जाते हैं। अपने अपने समय के अनुसार इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ावा देना, एग्रीकल्चर सेक्टर को बढ़ावा देना, बैंकों का निजीकरण यहाँ पे करना, बैंकों को जिस ढंग से नेशनलाइज यहाँ पे करके लोगों को राहत देने का प्रयास किया, हर तरीके से जो आज शिक्षा की बातें, प्रणाली की बात करें कि उसको ढंग से हायर स्टडीज़ के बारे में नीति बनाना, एजुकेशन पॉलिसी, चाहे अपने अपने तौर पे स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने जो योगदान दिया उसको बढ़ाने के लिए स्वर्गीय इंदिरा गांधी जी ने भी कहीं कमी जहाँ पे नहीं छोड़ी। स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने जो 40 साल की उम्र में नौजवानों को एक दिशा यहाँ पे दी कि हिंदुस्तान अगर आगे बढ़ना है तो उसको कम से कम साइंटिफिक के तरीके से भी आगे बढ़ना है। तो कंप्यूटर का युग हो, आज हर एक घर में एक मजदूर के पास भी मोबाइल है। दूरसंचार विभाग को जितना फैलाया कि पहाड़ों में रहने वाले लोग भी पूरी इन खबर इंफॉर्मेशन के माध्यम से उनको पूरी दुनिया की खबर यहाँ पे होती है। तो उसका योगदान पीछे सत्तर साल में समय के अनुसार में आपकी आपके भाषण जो पूरा था, बहुत वक्त लगेगा कि सत्तर साल का इतिहास पढ़ने के लिए।
बट भाज
भाजपा को अभी समझ नहीं यहाँ पे आई। सत्तर साल में हिंदुस्तान को इकोनॉमिकली इतना डाउन नहीं किया जो आज की स्थिति यहाँ पे थी। हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी ने स्टार्टिंग से कहा कि आप अपनी ऐसी नीति बनाएं, अर्थव्यवस्था चरमरा जाएगी आने वाले दिनों में। और उसको आगे बढ़ाते हुए राहुल गांधी जी ने भी कई दिनों से बार बार यहाँ कहते रहे कि आप लॉकडाउन के अंदर कोरोना का इस्तेमाल करके अर्थव्यवस्था बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। इंडस्ट्रियलाइजेशन को और बढ़ावा देने की ज़रूरत है, नए रोज़गार को पैदा करने की ज़रूरत है, महंगाई की बातें उसको कम करने की ज़रूरत है। इन्फ्लेशन रेट इतना ज़्यादा यहाँ पे हो गया, पेट्रोल और डीजल की कीमतें इतनी ज़्यादा हो गई कि आम आदमी, चाहे रसोई चलाने वाली एक हाउस वाइफ हो या बड़े बड़े पदाधिकारी हों, बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हों, वो सब इस कटघरे में आ गए। नोटबंदी का शिकार कहाँ पे आज पोजीशन थी, जीएसटी को जिस ढंग से इन्होंने लोगों पे ला दिया, तो जो मनमोहन सिंह जी कहते थे, ये भाजपा तो दावे करती है, लेकिन जब इनको आंकड़ा दिखाई दे तो यू टर्न कितनी जल्दी लेते हैं। जीएसटी जो पहले यहाँ पे लगाई इन लोगों ने, और उस जीएसटी में मनमोहन सिंह जी ने कहा भाई इतनी अमेंडमेंट को करने की ज़रूरत है, तो कितना रेट कम कर उन्होंने अठारह परसेंट तक भी ले आए। तो ये सारे आंकड़े थे, इकोनॉमिस्ट थे मनमोहन सिंह जी, आज हमें उनकी याद आती है। प्रणब मुखर्जी जिनका कल देहांत हो गया और वो भी उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पे भी यहाँ पे रोल दिया, इन्होंने कंट्रीब्यूट किया है पूरे हिंदुस्तान को मजबूत करने के लिए। आज का तो माइनस में चला गया, आज की माइनस की स्थिति करने के बाद ये इंडिविजुअल भाजपा का हिंदुस्तान नहीं है, हम सब लोगों का हिंदुस्तान है। ये जुम्मेवार यहाँ पे हैं जिन्होंने हिंदुस्तान को इस मरले पे आके खड़ा कर दिया कि माइनस करने के बावजूद भी आज लोग परेशान हैं। कोई यहाँ पे इन्वेस्टर यहाँ पे जम्मू कश्मीर में जो दावे करते थे, हम अपनी बात करें जम्मू कश्मीर की यूटी बनने के बाद जो दावे करते थे, बड़े इन्वेस्टर की टीम आ रही, आज तक साल भी हो गया एक भी आदमी नहीं आया। वो बोलते एटमॉस्फेयर कंजीनियल नहीं है। आप एक तरफ बातें करते हो जनाब सब कुछ यूटी बनाने के बाद हमने बिल्कुल सब लोग शांत हैं, तो जिस दिन सालगिरह आपने सेलिब्रेशन करनी है, आधा कश्मीर में कर्फ्यू लगा था। तो आज लोग कहाँ पे वो लोग महसूस करते हैं जो इन लोगों को दावे यहाँ पे दिए थे, भाजपा जो यहाँ पे दावे करती थी कि आज अर्थव्यवस्था ठीक होगी, ये हमारे आंकड़े नहीं है, ये सर्वे के मुताबिक आंकड़े ही आप लोगों के सामने। बात महंगाई की करें तो जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर वो बोलते हैं जनाब हमने कहा सब्जियों की कीमतें बड़ी महंगी हो गई, वो बोलते हैं हम प्याज नहीं खाते। भाई प्याज नहीं खाओ, रसोई पे तो गैस जब जलाते हो उसकी कीमत का तो ध्यान रखो। मनमोहन सिंह जी ने कितनी गैस सिलेंडर की कीमत की और आपके वक्त में कितनी है। आम लोगों को चूल्हा चलाना मुश्किल हो गया। आम लोग जो गरीब आदमी हैं उनको कई रोज़गार ये लोग पैदा नहीं कर पाए। प्रवासी मजदूरों की क्या हालत यहाँ पे आज लोग बन गई। उन लोगों को जो आज भी मनरेगा जैसी स्कीमों को लागू करना जो रोज़गार देता था, आज भी ज़रूरत पड़ी कि कहीं ना कहीं इन चीज़ों को और ज़्यादा बढ़ा पाए। ये दूरंदेशी चीज़ें थी जिसके माध्यम से इकनॉमिकली कंट्री मजबूत भी रहता। ठीक है, कीमतें बढ़ती हैं, लेकिन यकदम इतनी गिरावट आना और इस लॉकडाउन का भी फ़ायदा इन लोगों ने पूरा लिया। कोरोना की जंग में हम लोग भी देश के साथ इस कोरोना की जंग में शामिल है। अब हम लोग कोरोना की जंग में भी शामिल यहाँ पे रहे, देश की अर्थव्यवस्था से भी हम लोग यहाँ पे लड़े और भाजपा की गलत जन विरोधी नीतियाँ उसका भी मुकाबला यहाँ पे हो रहा है। और इकोनॉमिकली जब जीएसटी जो डाउन हो गया, ग्रोथ रेट जो डाउन हो गया, आम लोग जो हैं वो बड़ी चिंता में, असमंजस स्थिति में यहाँ पे है। इनको निकालने के लिए कदम अभी तक भी ठोस हमने दिखाई यहाँ पे नहीं दिया जा रहा कि वो ऐसा कदम यहाँ पे उठाए कि जिससे अर्थव्यवस्था ठीक हो पाए।
हमें लगता है कि GDP की बात हम क्यों करें, क्योंकि GDP से हमारा क्या योगदान है, बट हमें शायद ये नहीं पता, आम जनता को शायद ये नहीं पता कि अगर GDP डाउन हुई इसका सीधा सीधा असर हमारी जेब पर भी पड़ता है। तो ध्यान ये भी दीजिए कि अगर GDP डाउन हो रही है तो समस्या आपके लिए भी है। बट कहीं ना कहीं अगर भाजपा से बात करें तो भाजपा के नेता भागते हुए नजर आते हैं कि उन्होंने अर्थव्यवस्था पर बात नहीं करनी है, अर्थव्यवस्था को लेकर कोई भी सवाल जवाब नहीं देना है। क्या आपको लगता नहीं कि कहीं ना कहीं अपनी गलती वो मानते हुए नजर आ रहे हैं?
भाजपा की क्या बातें करती हैं, हमें हंसी आती है उनके कार्य में। वो प्रश्नों का उत्तर नहीं देते। कभी उद्घाटन करने के लिए जाते हैं तो पीठ दिखा के भागते हैं। ये सारे लोग पीठ दिखा के भागेंगे। और कोई लोग यूटी बनने के बाद क्या विकास बदलाव क्या आया? कोई जो स्थानीय नेता था जो अपने इलाके में बीडीसी के चेयरमैन नहीं बना पाया, वो इंटरनेशनल लीडर बन गया। बोलता कि नेशनल स्तर की बातें हमसे करो, इंटरनेशनल लेवल की बातें करो। भाई अब हम वो इंटरनेशनल लेवल की बातें नहीं, जिस लोगों ने जो ज़मीनी स्तर के लोग थे जो आज भी महंगाई के साथ जूझ रहे हैं, हमें उसके साथ खड़ा होना है। और भाजपा जिम्मेवार है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की तरफ से गाइडलाइन आती है कि किस ढंग से जो जम्मू कश्मीर के लेजिस्लेटर्स को क्या पावर होगी। भाजपा जिम्मेवार है कि उन्होंने लेजिस्लेटर की पावर के ख़त्म कर दी कि आज चीफ मिनिस्टर के पास कोई पावर नहीं रहेगी। तो भाजपा उत्तरदायी यहाँ पे होगी जम्मू कश्मीर में।
एक सबसे बड़ा सवाल जो इस समय कहीं ना कहीं सबके दिमाग में बना हुआ है, धड़क का वो पुल जिसको कहीं ना कहीं एक ऐसा पुल जिसको कनेक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा थी, गांव से कनेक्टिविटी तो थी ही थी, 25 गांव से कनेक्टिविटी तो थी ही थी, बल्कि साथ साथ में बॉर्डर्स के साथ भी कनेक्टिविटी थी और वो कहीं ना कहीं सिटी के बीचों बीच से ही कनेक्टिविटी निकलती है। तो आखिरकार उस पुल का टूटना किस तरह से आप देखते हैं, किस तरह से नहीं?
देखो, ये भाजपा की कार्यप्रणाली ग्राउंड पे मॉनिटरिंग कहीं नहीं। यहाँ पे मैं समझता हूँ ये हम फ़ख्र महसूस करते हैं, ये पुल हम ही ने बनाया था बतौर मेरे एमएलए। पहले वहाँ पे पुल कहीं नहीं था और उस पूरे बलोल पुल पे चार पुल हमने बनाए। एक कुंजवानी से बिश्नाह रोड पे पुल बना, सबसे पहले दड़प का यही पुल बना था, फिर हमने पुल बना दिया रोई आरसपुरा रोड पे, एक पुल बनाया हमने चट्ठा मिल से चट्ठा फार्म से, इसी बलोल पुल पे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को लिंक दिया मीरा साहब से। एक पुल हमने शेरगढ़ से भी, ताकि डायरेक्ट बीएसएफ वालों को फ़ायदा हो, पुल बना दिया गया है। पाँच साल में दोनों साइड पे अप्रोच रोड ये लोग नहीं बना पाए, ताकि बीएसएफ वाले सीधा वहाँ पे जा सके। और मैं समझता हूँ कि इसकी पुल के बह जाने से लोग बार बार जाते रहे, पे इसकी प्लिंथ के को पक्का करने के लिए कोई क्रेड दे दे, कोई रेमेडियल मेजर्स नहीं लिया गया। और मैं यही दुख की बात है कि मॉनिटरिंग कहीं पे भी दिखाई नहीं देती। सिर्फ फेस लिफ्टिंग के लिए अगर कोई काम कहीं पे किया होगा, सड़क को ब्लैक टॉप करके उसी का फीता काटते हैं। फिर आपने नई सड़क कौन सी बनाई, आपने नए सीआरएफ के कौन से प्रोजेक्ट बनाए? ये डेवलपमेंट दिखाता। हमारे जो काम थे, जो स्कूल थे वो बंद, पुल जो बैठ गया। अब उसके लिए रिस्टोरेशन करना ज़रूरी है, क्योंकि दोनों तरफ से बंदूरख में भी आर्मी वहाँ पे है और बीएसएफ का हेडक्वार्टर शेरगढ़ में है, तो इनको कनेक्टिविटी करना कहीं से भी हो इमीडिएटली कर। पहले तो फ्लड के कारण जो नुकसान हुआ करता था, हमारे पास एसडीआरएफ के पैसे हुआ करते थे, वो अस्सी हज़ार करोड़ में शायद बारह सौ करोड़ में वहीं पे लगा दिया ना। जो पीछे 2014 में फ्लड आया ना, उसका पैसा जो डैमेजेस थे उसको प्रॉपर तौर पर टेम्प्रेरी रिस्टोर कर पाए। अब भी जो डैमेजेस हैं, कई लोगों के मकान गिर गए हैं, कोई असेसमेंट नहीं, उनको इमीडिएटली कहीं पे भी, मैं आपके माध्यम से यही गुजारिश करूंगा कि पहले वक्त में चीफ सेक्रेटरी साहब मीटिंग लीड कर हेड करते थे, उसी वक्त जो डिपार्टमेंट जो डैमेजेस होते थे उस कमेटी में अप्रूवल होता था, टेम्प्रेरी रिस्टोरेशन के लिए काम होते थे। आज तो अगर पोल बह गए हैं तो पोल के लिए इनके पास एक पोल नहीं, दावा करते हैं बड़े बड़े। हम विकास इंटरनेशनल लीडर से पूछो भाई, पामपोश कॉलोनी में दस पोल चाहिए थे, आज छः दिन हो गए, दस दिन हो गए, वहाँ पे पोल बह गए, इनके पास पोल ही नहीं, पैसा नहीं। अभी तक डेफर पेमेंट के केसेस यहाँ पे पहुँचे हैं।
पर कहीं ना कहीं इसमें एडमिनिस्ट्रेशन भी ऐसा ही लगता है कि सोई हुई नज़र आती है कि इस समय उस जो वहाँ की जनता है उनको अभी ये है कि कहीं ना कहीं राहत पहुँचाई जाए, आम जनता वहाँ से निकले, क्योंकि आपने भी हमारी लाइफ में देखा होगा किस तरह से वो बहते इतने तेज़ पानी से निकलते हुए वहाँ के लोग जा रहे हैं, क्योंकि अगर दूसरा रास्ता लेना हो तो काफ़ी किलोमीटर दूर अगर जाके उनको अपने ही घर में पहुँचना है।
छन्नी रामा में पामपोश कॉलोनी में 2014 में फ्लड आया, सड़क बैठ गई। आज तो 2020 है। ये भाजपा के लोग जो दावे पीठ तो दिखाएंगे, लोग इनके मगर भागेंगे। आप जवाब दो, वोट लेके कहाँ पे गए वो सड़कें? आप टेंडर लगाने थे 2000, एक साल पहले उसके टेंडर की स्टेज थी, एक साल तक टेंडर लगा के वो फाइलों में सोए रहे, क्योंकि वो कहीं और का किसी के साथ जुड़े थे। आप वो जो डैमेजेस थे उसको नाला ट्रेन करना था। मैं आपके माध्यम से डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हो, म्युनिसिपल कमिश्नर की अथॉरिटीज़ यहाँ पे हो, आप देखें, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करें। किन लोगों लोगों की स्कूटी घर में बैठी होती है, वो बह के स्कूटी डेढ़ किलोमीटर दूर लोग पकड़ते हैं।
ये मतलब बताया इन लोगों ने, ये ट्रेन किया, ये स्वच्छ अभियान का माध्यम था, ये स्मार्ट सिटी हमें दे रहे हैं कि जो फ्लड के गेट खुल गए सारे, कौन जिम्मेवार है यहाँ पे? फ्लड के माध्यम से हर जगह चौक से ड्रेनें थी। आफ्टर कहीं ना कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स तो करे, कहाँ से ये जो पैसा लोगों की उम्मीदें यहाँ पे थी नाले ट्रेन करें। ये एडीपी का एक नया पैसा एक प्रोजेक्ट नहीं कर पाए, हम ही लोगों ने जो दे दे, चाहे मुट्ठी का नाला हो, चाहे छन्नी हिम्मत का नाला हो, चाहे रिट्ज होटल के सामने नाला हो, चाहे जोधामल स्कूल के साथ नाला हो, डगियाना आश्रम नाला, वो वही प्रोजेक्ट था जो हम लोगों ने यहाँ पे एडीबी फंडिंग के दिया। उसी फंडिंग के तहत विक्रम चौक का फ्लाईओवर बना। आप भाजपा से पूछिए, भाजपा जवाब दे, किसी में दम है तो सामने आके जवाब दे, जनाब हमने ये लिया तो ये एडीबी की फंडिंग आई है। कहाँ से एक प्रोजेक्ट नहीं मॉनिटरिंग कर पाए, और भी कई चीज़ों की ज़रूरत थी। आज भी हमारे इलाके में फ्लाईओवरों की ज़रूरत है, ट्रैफिक कंजेशन है। कहाँ पे कुंजवानी में अभी पैसा पड़ा है नेशनल हाईवे के पास, क्यों कुंजवानी का फ्लाईओवर नहीं बना? सिर्फ ड्राइंग की प्रॉब्लम थी। जब हमने सरकार छोड़ी ड्राइंग की प्रॉब्लम थी, हमने कहा बड़ी ब्राह्मणा के पैटर्न पे वो डिज़ाइन ना बने, पिलर पे बने ताकि विजिबिलिटी दोनों तरफ हो। बड़ी ब्राह्मणा का कमर्शियल एरिया मार्केट सारी तबाह हो गई, तो यहाँ पे किसान फ्लोर मिल के आगे फ्लाईओवर बनना था, पैसा इनके पास पड़ा। सात साल इन लोगों को, भाजपा के लोगों को दिखाई नहीं दिया कोई यहाँ पे फ्लाईओवर बनना, एक फ्लाईओवर नहीं बना पाए ये लोग।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं फ्लाईओवर भी नहीं बने, वहीं दूसरी ओर अनएम्प्लॉयमेंट का दर भी लगातार बढ़ता जा रहा है। लोगों को परेशानी है कि आखिरकार पढ़ तो रहे हैं, पर पढ़ कर आगे करेंगे क्या?
देखो जी,
जो लोग तो अगर इस तरह की अगर पढ़ाई कर रहे हैं वो तो अपना काम शुरू कर सकते हैं, चाहे मैकेनिकल इंजीनियर्स हो या कुछ इस तरह के काम वो अपने आप खुद शुरू कर सकते हैं। बट कई लोग ऐसे हैं जिनको कहीं ना कहीं आगे जाकर डिपेंड होना पड़ता है कहीं गवर्नमेंट जॉब लेने के लिए, तो वो आखिरकार कहाँ जाए?
सत्तर साल में किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने पकौड़े बनाने की सलाह नहीं दी, जो यहाँ के मोदी साहब ने भी दी, कई बार दी, और लोगों को रोज़गार होता था। यहाँ पे आ, किसी ना कोई ऐसा प्रोजेक्ट होता था जिसमें ह्यूमन रिसोर्सेज को इन्वॉल्व करके प्रोजेक्ट बनना, उसके लिए स्कीम यहाँ पे होती थी। और नरेगा जैसी स्कीम को भी घरों में बैठे उनको रोज़गार मिले, ये उसको और बढ़ा देते। आज भी आप देखें रहबरे सेहत वाले परेशान हैं, रहबरे खेल वाले वो एस आर ओ दो सौ दो की फाइल क्लियर कर दी, वो भी प्रॉस्पेक्टिव रेट्रोस्पेक्टिव पिछला फैक्ट्री दिया, आगे से होगा, जो पीछे हैं वो भी लोग परेशान हैं। एस आर ओ चौबीस में वो मुलाजिम यहाँ पे निकाले गए। आज रहबरे खेल के सिलसिले में तीन हज़ार पे बड़े बड़े गोल्ड मेडलिस्ट थे, पहले वो खेले आते थे।
बट सर कहीं ना कहीं उनके रहबरे खेल वाले दो लोग परेशान हैं, एक तो सिर्फ तीन हज़ार वाले लोग परेशान हैं, बल्कि साथ साथ में जिनका जो फेज सेकंड था, जो उनके लिए जॉब निकलनी थी, वो भी आज परेशान है। वो भी आज कहीं ना कहीं अब ये बोल रहे हैं कि या तो हम अपनी सुसाइड कर लें या फिर आप बताइए जिस तरह से आपने कहा कि पकौड़ों की दुकान खोलें।
जनाब रहबरे सेहत वाले परेशान, रहबरे खेल वाले परेशान, जेम के बैंक ने जिन्होंने अप्लाई किया वो परेशान, एस आर टी सी में दो बार वो लिस्टें देते हैं, ड्राइवरों की पोस्टें चार साल पहले भी पैसा इकट्ठा कर गया, फिर वो कैंसिल कर दी, फिर दोबारा एडवर्टाइजमेंट दी। इसी ढंग से 2015 के 20 तक जितनी नौकरियाँ निकालनी थी वो भी सारी रद्द कर दी। तो इस ढंग से आम लोगों एक साल के अंतर्गत सिर्फ परेशानी यहाँ पे देखी और जिस ढंग से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने जो रूपरेखा दी है कि यूटी में किस ढंग से काम यहाँ पे होगा, मैं समझता हूँ अगर चीफ मिनिस्टर की पावर नहीं रही तो एमएलए की क्या पावर होगी। एमएलए ये टूथलेस डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन को बना दिया इन्होंने, तो जिसके लिए भाजपा जिम्मेवार यहाँ पे होगी कि बड़ी मुश्किल से जद्दोजहद से ये जमहूरियत बहाल हो पाए, इन लीडरशिप का वज़न यहाँ पे हो जो भाजपा ने किसी ना किसी ढंग से बैकडोर तरीके, हाँ बैकडोर तरीके से काउंसिल की बातें बड़े करती है, बैकडोर से लोगों को नौकरी तो नहीं दी लेकिन कहीं ना कहीं पीठ थपथपाने के लिए काउंसिल बनेंगे। हम भी देखेंगे कब जब बना देंगे काउंसिल, बैकडोर से किस ढंग से ये बना पाएंगे। हर लिहाज से, चाहे होम गार्ड के लोगों की अपनी समस्या है, एस पी को रेगुलराइज करने की अपनी समस्याएं यहाँ पे है। और मैं समझता हूँ कि आज के दिन पे जितने भी साथी हैं, नौजवान साथी, हम सब लोग उनके साथ खड़े हैं और वक्त का इंतज़ार करते हुए जब भी कोई नया दौर यहाँ पे आएगा हम इनके एक एक चीज़ की भरपाई यहाँ पे करेंगे, उनको राहत देने के लिए पूरे कदम उठाएंगे, सरकार की तरफ से हो, एडमिनिस्ट्रेशन को मजबूर करेंगे कि ताकि इनकी तरफ ध्यान रखें। और आज के इस दौर पे कोरोना वायरस की जंग को जिस ढंग से जीतना चाहिए था, मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं लकूना यहाँ पे है। डेथ रेट भी बढ़ रहा है, आंकड़े बड़े बढ़ रहे हैं। उन्नीस उन्नीस बस्तियों को रेड क्वारंटाइन के तहत वहाँ पे कर दिया गया है, सील भी किया गया, लोग परेशान हैं, व्यापार कहीं पे रहा नहीं। इस चीज़ पे ही फोकस यहाँ पे सरकार को करना चाहिए, यहाँ की यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को करना चाहिए, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को लोगों की नब्ज़ पहचाननी चाहिए और दिल्ली को कन्वे करना चाहिए एज ए ब्रिज कि लोगों की समस्या क्या है, लोगों की समस्या की स्टेटहुड का दर्जा वापस दें, फौरी तौर पे देना चाहिए।
आखिरी आखिरी सवाल मेरा यही इसी के साथ जुड़ता जुड़ता है, क्योंकि गुपकार डिक्लेरेशन पार्ट सेकंड शुरू हो गया है, सभी एक साथ आ गए हैं कि हमें स्टेटहुड का दर्जा वापस चाहिए। पर सबसे बड़ी बात यह है कि अब बात होगी 370 और 35 ए के साथ साथ, क्योंकि उन्होंने कहा कि हमें स्टेटहुड तो चाहिए बट जो हमारा अधिकार था, जो हमें स्पेशल स्टेटस मिल रहा था, हम उसी के साथ देंगे। कांग्रेस ने भी इस को चलते हुए अगर बात करें एनसी पीडीपी और जितनी भी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं कश्मीर की, उनके साथ हाथ मिलाया है। किस तरह से आप ये देखते हैं? और क्योंकि कहीं ना कहीं डोमिसाइल जो अभी सामने आया है, रोहित कंसल जी द्वारा भी ट्वीट किया गया है कि अब जो ये डोमिसाइल सर्टिफिकेट आप बना रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ सहयोग देगा आपको जॉब लेने के लिए, लैंड के लिए अभी कुछ ऑर्डर ऐसा नहीं है।
देखो, ये सारी एडमिनिस्ट्रेशन खुद ही कंफ्यूज है। अगर इनकी पिछली बातें करें या कहते कुछ हैं, चौबीस घंटे के बाद गलती को रेक्टिफाई करने के लिए फिर अमेंडमेंट करते हैं। अब ये जो डोमिसाइल का निकाला, अब बोलते हैं भाई सिर्फ नौकरियों के लिए होगा। तो पहले तो बड़े करते थे, पहले तो यही कहते थे डोमिसाइल। हमने कहा भाई जहाँ पे डोमिसाइल की ज़रूरत नहीं, जिनके पास स्टेट सब्जेक्ट है उसी को कंसीडर करें डोमिसाइल के लिए। अब डोमिसाइल सिर्फ नौकरियों के लिए कर दिया, अब किसी ने प्रॉपर्टी लेनी है ये दूसरी बार फिर लोगों को वहाँ पे तहसील अफसरों में दफ्तरों में जहाँ पे जमा करेंगे ताकि ये जमावड़ा लगा रहे और इनका गुणगान करते रहे। ये तो लोगों को लाइन में लगाने के लिए नीति बनाते हैं। पाँच सौ रुपया दिया तो लाइनों में लग गए, कहीं पे भी एडवाइजरी को फॉलो नहीं किया गया। पेंशनर के पाँच पाँच सौ रुपये लेने के लिए हर जगह पे नोटबंदी की तो लाइन पे लग गए।
मैं समझता हूँ हर जगह पे जो ये करना चाहते हैं, जो उनकी नीति है, वो जन विरोधी नीति यहाँ पे है। डोमिसाइल का हो, यहाँ पे आपने दूसरा सवाल किया, हमारी पार्टी का तो क्लियर कट स्टैंड है कि हमें स्टेटहुड चाहिए, हर कीमत पे चाहिए, उसी लोगों की एस्पिरेशंस यहाँ पे है, ताकि जो डोगरा की डिग्निटी थी, जो शासित प्रदेश यहाँ पे था, महाराजा हरि सिंह हो, गुलाब सिंह हो, तो वो पहचान यहाँ पे रहे। अब तो वो सारा ख़त्म भाजपा ने किया। भाजपा कैसे, किस ढंग से बच सकती है कि हमारे जो डोगरी बोलने वाले लोग हों, दूसरे लोग आएंगे तो ये भाषा भी लुप्त होगी। जो डोगरी कलाकार वाले लोग थे, किसी ना किसी डोगरा का, यहाँ पे जब से ये लोग सरकार है, कहाँ पे बैसाखी फेस्टिवल, दूसरे फेस्टिवल कितने हर्षोल्लास से हम लोग मनाते थे डोगरा की परंपरा को जागृत करने के लिए, आज वो कहीं दिखाई नहीं देती। आज आप यहाँ देखो कि कलाकार कहीं भी अभिनव थिएटर में प्रोग्राम करना हो, कहीं पे मौका नहीं है, कहीं मॉनिटरिंग करने के लिए जो हमारी उच्च स्तर की कमेटी, वो मॉनिटरिंग यहाँ पे नहीं करती, तो कलाकार भी परेशान है, डोगरी की भाषा को किस ढंग से आगे ले पाएँ। तो जो आपने ये कहा कि 370 हो या 35 ए हो, हमें स्टेट यहाँ पे चाहिए। 370 और 35 ए सब जुडिस सुप्रीम कोर्ट में केस चला, जो उसका डिस्पोजल है, उसके बाद कांग्रेस नीति यहाँ पे अपनाएगी। हमें यहाँ पे स्टेट का दर्जा वापस चाहिए और विद डिग्निटी और कॉन्स्टिट्यूशन गारंटी के साथ, ताकि प्रॉपर्टी महफूज है, नौजवानों को प्रोटेक्शन। जो भाजपा कहती थी कि जनाब नौजवानों की नौकरी को कोई नहीं छेड़छाड़ कर पाएगा, आप खुद बताओ कि वहाँ पे कोई छेड़छाड़ नहीं कर पाएगा। आप डोमिसाइल के ज़रिए लोगों की फोर्थ क्लास की नौकरियाँ भी छीन गए हो।
तो जम्मू खास के जो तहसीलदार हैं, ये मेरा आखिरी सवाल होगा और ये सवाल इतना इम्पोर्टेंट है इसलिए मैंने आखिरी में रखा ताकि आप लोग भी सुन पाएँ, क्योंकि जम्मू खास के जो तहसीलदार हैं उनको सस्पेंड किया गया। आम जनता उनके फेवर में है और बोल रही है ये जितने ऑनेस्ट ऑफिसर हैं इनसे ज़्यादा ऑनेस्ट ऑफिसर कोई रहा ही नहीं। छुट्टी वाले दिन भी वो काम कर रहे थे, डोमिसाइल सर्टिफिकेट बांट रहे थे, फिर आखिरकार ऐसा क्या हो गया कि उनको सस्पेंड करना पड़ा? क्या कोई पॉलिटिकल इसके पीछे भी एजेंडा है?
मैं समझता हूँ कोई तहसीलदार हो या पुलिस वाले हो, कम ही लोग इनके हक में निकलते हैं, लेकिन अगर आम जनता उस तहसीलदार के हक में निकल रही है, किसी का कोई लेना देना नहीं, तो उसकी ईमानदारी पे शक करना ये सरकार का दुगलापन यहाँ पे है। सरकार को खड़ा होना चाहिए। आम लोगों की जज्बात जिस ढंग से हमने भी देखा, कोई प्रदर्शन करके अपनी बात रख रहा है कि तहसीलदार अच्छा था, उसने अच्छा काम किया, तो उसको रिवार्ड देना चाहिए, उसको पनिशमेंट के तौर पे नहीं करना। अगर इन्होंने, सरकार ने जो किया, हम भी इसकी निंदा करते हैं कि सरकार अपना फैसला रिव्यू करे कि ऐसे जो अफसर है जिन्होंने काम किया, जो लोगों के बीच में रहते हैं, अगर जनता उसके पक्ष में खड़ी होगी, चाहे वो उस इलाके से हट गया, लेकिन आज भी जनता ने अपना संदेश देने का प्रयास किया और उन्होंने सीधा संकेत दे दिया कि उसकी इंटेग्रिटी पे डाउट करना गलत है। आप ऑनलाइन सिस्टम है नहीं, कंप्यूटर आपके साथ है नहीं, 2G आपका चलता नहीं, कैसे डिलीवरी सिस्टम करेगा?
ये सब चीज़ें पहले अंदर अपना मंथन करें, इंट्रोस्पेक्ट करें, फिर उसके बाद कार्रवाई। हेस्टी डिसीजन लेके किसी पता नहीं किसना काऊ को खुश करना था, क्या वजह थी, इसके पीछे बैकग्राउंड तो करने वाले बता सकते हैं, लेकिन जनरल पब्लिक का ये मानना है कि वो तहसीलदार ठीक था, उसको ऐसे ढंग से अटैच करना, मैं समझता हूँ कि बेसलेस चीज़ों पे करना वो ठीक यहाँ पे नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम समय और तमाम उत्तर देने के लिए। बट कहीं ना कहीं जो सवाल है वो अब ये है कि आखिरकार अनएम्प्लॉयमेंट का स्तर और GDP का स्तर, जिस तरह से GDP का स्तर गिर रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट का स्तर बढ़ रहा है, क्या इस पर कंट्रोल कर पाएगी भाजपा सरकार, केंद्र सरकार? क्योंकि हम कहीं ना कहीं अब केंद्र सरकार के साथ ही जुड़े हुए हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि जम्मू कश्मीर का नौजवान अब सुसाइडल रेट अगर कहा जाए तो वो भी कहीं ना कहीं उसका ग्राफ बढ़ता आ रहा है। चाहे मैं बात कर लूँ डेली वेजर्स की, चाहे फिर बात की जाए रहबरे खेल फेज सेकंड के लोगों की। रमसा के टीचर्स भी कहीं ना कहीं उतने ही परेशान हैं, क्योंकि हम बार बार उनका नाम इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि उनके साथ उनकी पूरी फैमिली इस समय इन्वॉल्व है। वो कहाँ पर जाए, क्या करे, उनको ये बात समझ में नहीं आ रहा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं क्या सोचते हैं हर टॉपिक के लिए। तब तक के लिए बने रहिए Jammu Parivartan के साथ। मुझे और दीपक जी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।